कक्षा 5 हिंदी सुलभ भारती, पेज नंबर 29, भाई भाई का प्रेम। तो बच्चों, आज हम ये बहुत ही अच्छा और इसमें से कुछ सीखने लायक जो सबक है वो बहुत ही अच्छा है और पाठ का नाम है भाई भाई का प्रेम। तो देखिए, मनोहरपुर नामक एक सुंदर गांव था। गांव की मिट्टी बहुत ही उपजाऊ थी, अतः गांव के अधिकांश लोग खेती किया करते थे। तो देखिए बच्चों, मनोहरपुर नामक का एक गांव था और गांव, उस गांव की जो मिट्टी थी उसमें खेती बहुत ही अच्छी तरह से होती थी, उसे उपजाऊ कहते हैं, ठीक है ना। तो गांव में इसीलिए ज़्यादातर लोग क्या करते थे, खेती करते थे। इसका मतलब गांव में किसान ज़्यादा रहते थे, ठीक है। और इसी मनोहरपुर में दो भाई रहते थे, दोनों किसान थे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, मनोहरपुर की जो मिट्टी थी वो उपजाऊ होने के कारण वहाँ पर रहने वाले अधिकांश लोग खेती का व्यवसाय करते थे, मतलब खेती किया करते थे। तो इस गांव में दो भाई रहते थे और वो किसान थे। उनके घर अलग-अलग थे, पर दोनों में बड़ा प्रेम था। दोनों भाई हमेशा एक दूसरे की भलाई की बात सोचा करते थे। तो बच्चों देखिए, दो भाई किसान थे और वो दोनों क्या करते थे, अलग-अलग रहते थे, लेकिन अलग-अलग रहने के बावजूद वो एक दूसरे के भलाई के बारे में ही सोचते थे। इसका मतलब भाई भाई में बहुत ही प्यार था। इस वर्ष पूरे गांव में फसल अच्छी हुई थी, कटाई हो चुकी थी, खलिहान में सबके अनाज के ढेर लगे थे। तो देखिए, इस साल में फसल जो थी वो बहुत ही अच्छी तरह से आई थी और कटाई भी हो चुकी थी। और इस कारण क्या हुए, कटाई होने के कारण जो अनाज था वो कहाँ पर था, खलिहान में, ठीक है। एक दिन रात में बड़ा भाई लेटे लेटे सोचने लगा, मेरे दो बच्चे हैं, वे गृहस्थी में मेरी कुछ न कुछ मदद करते ही है। मेरे छोटे भाई के बाल बच्चे नहीं है। तो देखिए दोस्तों, एक रात बड़ा भाई जो था वो क्या सोते समय सोचने लगा कि देखो, मेरे तो दो बच्चे हैं और मेरे गृहस्थी में वो कुछ ना कुछ मेरी मदद करते हैं, पर मेरा छोटा भाई, उसके कोई बाल बच्चे नहीं है, तो इस कारण वो अकेला है, उसको अकेला ही सब खेती का काम करना पड़ता है। ऐसा वो बड़ा भाई जो था वो सोचने लगा। उसे सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है, इसलिए मुझे उसकी सहायता करनी चाहिए। यह सोचकर वो उठा और खलिहान में गया। तो देखिए दोस्तों, बड़ा जो भाई था वो एक रात सोते समय उसके दिमाग में क्या आया, विचार आया और वो सोचने लगा कि मेरे तो दो बच्चे हैं और वो बच्चे मुझे खेत के काम में मेरा हाथ बता बटाते हैं, मुझे मदद करते हैं, लेकिन मेरा जो छोटा भाई है उसे मदद करने के लिए कोई नहीं है, तो इसलिए मुझे मेरे भाई की क्या करनी चाहिए, सहायता करनी चाहिए। यह सोचकर वो अपने भाई के खलिहान के तरफ जाने लगा। खलिहान में अपने अनाज के ढेर से उसने दस गठरी अनाज बांधा। उनमें से एक गठरी सिर पर रखकर छोटे भाई के ढेर की ओर बढ़ा। तो उसने क्या किया, बड़े भाई ने खलिहान में जाकर क्या किया, अनाज की दस गठरी अनाज उसने बांधा और उसमें से एक गठरी अपने सर पर लेकर अपने छोटे भाई के खलिहान की तरफ वो जाने लगा। ठीक उसी समय छोटा भाई भी अपने घर में बैठा सोच रहा था, मैं जवान हूँ, जितना चाहे उतना काम कर सकता हूँ, जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ। किसी कारणवश यदि खेती में फायदा नहीं हुआ तो कोई दूसरा काम कर लूँगा। मेरा खर्च कम है, लेकिन मेरे बड़े भैया तो बाल बच्चे वाले हैं, घर गृहस्थी के खर्च अधिक है, इसलिए मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए। तो देखिए बच्चों, जैसा बड़ा भाई सोचता था वैसा ही छोटा भाई भी सोचने लगा। तो छोटा भाई क्या सोचने लगा कि मैं तो जवान हूँ, है ना, तो अगर किसी साल खेती में फायदा नहीं भी हुआ तो भी मैं कुछ दूसरा काम कर लूंगा, पर मेरे बड़े भैया वो क्या, उनके बाल बच्चे थे, वो तो गृहस्थी में उनका खर्च ज्यादा होता है, इसलिए मुझे उनकी सहायता करनी चाहिए। ये कौन सोचने लगा, छोटा भैया। और बड़ा भैया भी यही सोचकर अनाज की गठरी उसके खलिहान तक उसने लेकर गया था और छोटा भाई भी वैसा ही सोचने लगा।
खलियान में अपने अनाज के ढेर में से उसने भी दस गठरी अनाज बांधा। उनमें से एक गठरी सिर पर उठाकर बड़े भाई के ढेर की ओर बढ़ा। और देखिए बच्चों, जिस तरह बड़े भाई ने दस गठरी अनाज की बांधकर उनमें से एक गठरी सिर पर उठाकर छोटे भाई के खलियान के ढेर की तरफ जा रहा था, उसी तरह छोटे भाई ने भी दस गठरी अनाज की बांधकर उसमें से एक अनाज की गठरी अपने सिर पर उठाकर बड़े भाई के खलियान की ढेर में, खलियान की तरफ जो ढेर था अनाज का, उसकी ओर बढ़ा जा रहा था। अंधेरी रात थी, हाथ को हाथ भी दिखाई न देता था। इस वातावरण में दोनों भाई धीरे धीरे एक दूसरे के अनाज की ढेर की ओर बढ़ रहे थे। तो बच्चों, रात बहुत अंधेरी थी और ऐसी अंधेरी रात में इस वातावरण में दोनों भाई अपने दूसरे भाई के अनाज के खलियान तक बढ़ने लगे। अचानक वे एक दूसरे से टकरा गए। दोनों चौंक कर एक साथ बोले, कौन है? दोनों भाई ने एक दूसरे को देखा, उनके सिर पर अनाज की गठरियां थी। तो बच्चों, अंधेरा ज्यादा होने के कारण अचानक वे एक दूसरे से रास्ते में टकरा गए और चौंक कर उन्होंने पूछा, भाई कौन है? और दोनों भाई ने एक दूसरे को देखते हैं और उनके सिर पर क्या रहता है? अनाज की गठरिया। देखिए आपको चित्र में दिखाई दे रहा है। दोनों भाई समझ गए। बड़े भाई ने कहा, छोटे, तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है। खेती का सारा काम तुम्हें अकेले ही संभालना पड़ता है। मैंने सोचा कि तुम्हारे पास अनाज अधिक होगा तो अधिक दिन तक घर चलेगा, इसलिए मैं खलिहान से अनाज तुम्हारे ढेर में डालने जा रहा था। तो बच्चों देखो, जब दोनों भाई एक दूसरे से टकराते हैं तो बड़े भाई ने कहा, छोटे, तुम्हारी मदद करने वाला यहाँ कोई नहीं है। खेती का सारा काम भी तुम्हें अकेले ही करना पड़ता है। तो मैंने सोचा कि अगर तुम्हारे पास ज्यादा अनाज होगा तो तुम्हारा घर ज्यादा दिन चलेगा, इसलिए मैं अपने खलिहान से अनाज लेकर तुम्हारे अनाज के ढेर के पास जा रहा था। तो, तो देखिए बच्चों, जब बड़े भाई ने ऐसा कहा तो छोटे भाई ने क्या कहा, भैया आप बाल बच्चे वाले हैं, आपका खर्च अधिक है, आपको अधिक मात्रा में अनाज की आवश्यकता होती है, इसलिए मैं खलिहान से अनाज आपके ढेर में डालने जा रहा था। तो जब बड़े भाई ने ऐसा कहा तो छोटे भाई ने भी क्या कहा, भैया आपको तो बाल बच्चे हैं और आपका खर्च भी अधिक है, तो इसलिए आपको ज्यादा मात्रा में अनाज की आवश्यकता है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अपने अनाज से थोड़ा अनाज आपके खलिहान में उस ढेर में डाल दूं, तो इसलिए मैं खलिहान से अनाज आपके ढेर में डालने जा रहा था। अपने बात कहते सुनते दोनों भाइयों की आंखें भर आई। दोनों रोते हुए एक दूसरे के गले लग गए। तो देखिए बच्चों, जब दोनों ने भी ऐसी बातें कही तो दोनों को भी रोना आ गया। ऐसी बातें सुनकर दोनों भाइयों की आंखें भर आई और दोनों भी रोते रोते एक दूसरे के गले लग गए। दोनों भाइयों के प्रेम की यह कहानी आज भी लोग भाव विभोर होकर सुनाते हैं। तो बच्चों, दोनों भाइयों की ये कहानी है, ये आज भी लोग क्या करते हैं, भाव विभोर होकर सुनते भी हैं और दूसरों को सुनाते भी हैं। तो इस तरह दोनों भाइयों का जो प्रेम था वो बहुत ही गहरा था। इस पाठ से हमें बच्चों क्या सबक लेना चाहिए? यही सबक लेना चाहिए, हमें दूसरों की नहीं, हमेशा अपने छोटे भाई या बड़े भाई की सहायता करनी चाहिए, उनका विचार करना चाहिए।
हमेशा दूसरों की सहायता सहायता।